हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। रिसेंटली हमारे Naval Chief ने एक स्टेटमेंट दिया जहां पे वो ये कहते हैं कि 2047 तक हमारा Indian Navy कंप्लीट तरीके से atmanirbhar बन जाएगा। कहने का क्या मतलब है, तो 2047 के आसपास तक जितने भी जो डिफेंस इक्विपमेंट्स हमारे नेवल फोर्सेस यूज करते हैं वो सारा का सारा डिजाइन, डेवलप और मैन्युफैक्चर इन India हो जाएगा। ये कहने की जरूरत नहीं है कि डिफेंस एक्सपोर्ट आज के डेट में एक बहुत ही बड़ा बिजनेस हो गया है और बहुत सारे ऐसे देश हैं जिनका इकोनॉमी में बहुत बड़ा जो कंट्रीब्यूशन है वो उनका डिफेंस इक्विपमेंट्स का ही रहता है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप यूएस की बात करें तो यूएस का बहुत बड़ा एक जो कंट्रीब्यूटर है उनके इकोनॉमी में वो डिफेंस इक्विपमेंट ही रहता है। हम इस वीडियो में और भी जाने हैं कि Hari Kumar सर ने और क्या कहा, मगर आगे बढ़ने से पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास कोई सजेशन, कोई सुझाव है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। सो पर्सनली मुझे कभी ऐसा नहीं लगा कि इंडियन कंपनीज या भारतीय लोगों में कहीं भी किसी भी तरीके से कोई कमी है, लेकिन कितनी बार क्या होता है कि जब कोई भी देश रिसर्च एंड डेवलपमेंट में पर्याप्त पैसे को इन्वेस्ट नहीं करता है तो उसका जो डिपेंडेंसी है वो दूसरे देशों के ऊपर बढ़ जाता है। ये हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है कि जो भी डिफेंस इक्विपमेंट है वो हम भारत में ही मैन्युफैक्चर करें, इसको मैं आप लोगों के सामने दो एग्जाम्पल से मैं, मैं समझाने का प्रयास करता हूँ। ये आपके सामने एक आर्टिकल है जो कि, अ, 14 मार्च 2023 का है। अगर आप इसके हिसाब से आप जाएंगे तो आपको ये मालूम पड़ेगा कि रशिया से सबसे ज्यादा जो डिफेंस इक्विपमेंट है वो भारत ही परचेज करता है। कहीं-कहीं रिपोर्ट ये भी है कि भारत का जो डिफेंस इक्विपमेंट है वो लगभग कुछ 80 से लेके 85% वो डिपेंडेंट है। अब यूं तो हमें ये पता है कि रशिया हमारा एक बहुत ही क्लोज अलाय है, लेकिन फिर भी अलाय है कहने का ये मतलब कहीं से नहीं है कि हम रशिया के ऊपर इतना ज्यादा डिपेंडेंट हो जाएं कि वो डिपेंडेंसी ही हमें ले डूबे। बीते कुछ सालों में नो डाउट हमारा जो मेक इन India इनिशिएटिव है इसमें गवर्नमेंट ऑफ India ने काफी अच्छा इन्वेस्टमेंट किया है। पहले के कंपैरिजन में अगर आप अभी अगर आप देखते हैं तो वो एक अच्छा इन्वेस्टमेंट हम इसको मान सकते हैं। अगर आप हमारे, अ, फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला जी की अगर आप बात, अ, को अगर आप उनकी स्टेटमेंट को अगर आप देखते हैं तो उनका ये कहना है कि कुछ 2.8 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का हम, अ, 2024 में अपने डिफेंस इक्विपमेंट्स को एक्सपोर्ट करने वाले हैं, जो कि ऑलमोस्ट 23 टाइम्स है, मतलब बढ़ा है बीते 9 सालों में। सो इन अ वे अगर मैं इसको रखूं तो बीते कुछ सालों में हमारा डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग पे काफ़ी अच्छा फोकस हुआ है, और क्योंकि हमारा काफ़ी अच्छा फोकस हुआ है इसलिए भी हम डिफेंस इक्विपमेंट्स को एक्सपोर्ट करेंगे। तो जब हम एक्सपोर्ट करेंगे तो कहने की ज़रूरत नहीं है कि ये हमारा इकोनॉमी को और बूस्टअप करेगा और जियोपॉलिटिकल प्लेटफॉर्म पे हमारा जो प्रेजेंस है वो और भी स्ट्रांग होगा। अब चाहे भारत के नेवी ऑफिसर्स हो या यूएस के नेवी ऑफिसर्स हो, ये बहुत कम ही मीडिया को ब्रीफ करते हैं, लेकिन ये लोग जब भी मीडिया को ब्रीफ करते हैं तो उनका स्टेटमेंट को काफ़ी ज़्यादा हाई रिकॉग्निशन मिलता है और उनके जो स्टेटमेंट्स होते हैं उसको मल्टीपल तरीके से उसे एनालिसिस किया जाता है। सर का ये कहना है कि हम लगभग 33 submarines को हम बना सकते हैं, शिप्स को हम बना सकते हैं। कहने का मतलब क्या है कि जब भी कोई भी डिफेंस इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरिंग होता है उसके रिसर्च एंड डेवलपमेंट में काफ़ी पैसे खर्च होते हैं। अब क्या होता है कि अगर भारत कोई सबमरीन को बनाता है तो हमें यह भी इंश्योर करना पड़ेगा कि जो सबमरीन के जो क्वालिटीज़ हैं, जो उसमें जो फंक्शंस हैं, वो हमारा पड़ोसी मुल्क या इनफैक्ट जो हमारे राइवल देश हैं उनसे कम नहीं होना चाहिए। सपोज that अगर सामने वाले का पास अगर सबमरीन है जो कि काफ़ी एडवांस उसमें इक्विपमेंट्स लगे हुए हैं और हमारे जो और जो हमारा सबमरीन है अगर वो एडवांस नहीं है तो हमारा जो सबमरीन है वो सामने वाले देश के पास टिक नहीं पाएगा। रेडार सिस्टम को बनाना या सबमरीन को बनाना या स्पेसिफिक डिजाइन को कंडक्ट करना या ऑल वेदर सबमरीन को बनाना, ये ये सब कुछ ऐसे चीज होते हैं जिसमें कि काफी लंबा वक्त लगता है और इसमें काफी ह्यूज इन्वेस्टमेंट होते हैं। अब क्योंकि भारत एक ग्रोइंग इकॉनमी है, इसलिए जो पैसे का जो इन्वेस्टमेंट होता है वो हमें काफी सोच समझ के करना होता है। कहने का मतलब है कि सरकार को जो यहाँ के लोग हैं उनको भी सब्सिडीज देना है, उनके और भी जो वेलफेयर प्रोग्राम्स होते हैं उसको भी चलाना है, साथ में सरकार को रिसर्च एंड डेवलपमेंट में भी पैसे को डालना है। अगर एक स्पेसिफिक अमाउंट अगर रिसर्च एंड डेवलपमेंट में नहीं जाता है तो वो फिर उसके हिसाब से रिजल्ट भी फिर नहीं आता है। हमारे 26 जनवरी के परेड में फ्रांस के प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रों आए थे, जहां पे उन्होंने ये ऑन रिकॉर्ड कहा कि फ्रांस बहुत हद तक इंटरेस्टेड है भारत के साथ ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी को करने के लिए। बहुत सारे जो डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज है वो भारत में अपना सेटअप करेंगे। कहने का मतलब है कि भारत में जो डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज है उनके साथ वो कोलैबोरेट करेंगे हमारे मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के तहत। अब कहने की जरूरत नहीं है कि राफेल एक बहुत ही एडवांस aircraft है या फाइटर जेट है, लेकिन सवाल फिर ये होता है कि क्या भारत के पास ये कैपेबिलिटीज नहीं है कि हम राफेल के जैसा हम फाइटर जेट बनाएं? तो ऑफ कोर्स हमारे पास फुल ऑन पोटेंशियल है, लेकिन कहीं ना कहीं जो जो फंड है या जो लैक ऑफ एग्जीक्यूशन है या कहीं ना कहीं जो पॉलिसी है, अगर सारे चीज़ अगर एक साथ नहीं चलते हैं तो जो रिजल्ट होता है वो रिजल्ट नहीं आता है। अभी रिसेंटली जिस तरीके से गल्फ ऑफ एडन और रेड सी के आसपास के जो ट्रेड रूट है उसके ऊपर अटैक हुए हैं सोमालियन पायरेट्स के द्वारा या हौती रेबल्स के द्वारा, उन सभी चीज़ों को या उन सभी जो ट्रेड रूट है उन सभी को बचाने के लिए अगर कोई देश का नेवी सबसे पहले पहुंचा है तो वो Indian Navy ही पहुंचा है। और ये बहुत ज़रूरी होता है कि वर्ल्ड प्लेटफॉर्म पे हम अपने Indian Navy का जो क्षमता है, जो कैपेबिलिटीज है, उसको हम दिखाएं। अब समय दर समय ऐसा भी कितने बार इंफॉर्मेशन निकल के आता है कि जो ऑफिसर्स होते हैं उनका जो रवैया होता है अपने जूनियर ऑफिसर्स को लेके वो ज़्यादा अच्छा नहीं होता है। तो आप इस चीज़ को समझिए कि अगर आप किसी भी ऑफिस में या किसी भी जब आप ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा हैं तो वहाँ पे जो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है, जो म्यूचुअल रिस्पेक्ट है, उसका होना बेहद ज़रूरी है। तो कहीं ना कहीं अगर कोई भी आर्मी है, अगर उनके पास इक्विपमेंट्स काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन जो रिलेशन बिटवीन दी ऑफिसर्स है या relation between the high ranking officer और जो लो रैंकिंग ऑफिसर है अगर वो अच्छा से नहीं होता है तो कहीं ना कहीं उस पूरे जो प्लेटफॉर्म है या वो जो पूरा आर्मी है वो अपने फुल पोटेंशियल पे काम नहीं कर पाएगा। उसको लेके भी सर ने कहा कि एक डिजिटल फीडबैक सिस्टम को डिजाइन किया गया है, जहां पे जो जूनियर ऑफिसर्स हैं वो अपने जो हाई रैंकिंग ऑफिशियल्स हैं उनके लेके जो फीडबैक है वो शेयर करेंगे और कर सकते हैं। तो इन अ वे हम कह सकते हैं कि ना कि सिर्फ इकोनॉमी पॉइंट ऑफ व्यू से बल्कि डिफेंस पॉइंट ऑफ व्यू से भी कि जो atmanirbhar है भारत को बनना बहुत ज़रूरी है। नो डाउट फ्रांस हमें सपोर्ट करता है, रशिया हमें सपोर्ट करता है, लेकिन geopolitics में कब कौन सा देश पलट जाए ये किसी को नहीं मालूम होता है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.